Hello everyone, welcome to Let's Learn It. आज के वीडियो में सेमेस्टर थ्री comulsoryenglish में Leo Tolstoy द्वारा लिखित स्टोरी Three Hermits को डिस्कस करेंगे। So let's begin. Leo Tolstoy जिनका जन्म 1828 में हुआ था एंड डेथ 1910 में हुई थी, इनको रशिया का ग्रेटेस्ट ऑथर माना जाता है एंड लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ के लिए टॉल्स्टॉय को 1902 से लेके 1906 तक कॉन्टीन्यूसली नॉमिनेट किया जाता है एंड नोबेल पीस प्राइज़ के लिए 1901, 1902 एंड 1909 में नॉमिनेट किया जाता है। लेकिन, लेकिन इतने इयर्स नॉमिनेट होने के बावजूद भी इनको कभी भी एक भी प्राइज़ नहीं मिलता। अब हम स्टोरी को डिस्कस करेंगे Three Hermits by Leo Tolstoy. Hermits का मीनिंग होता है साधु या फिर संत। तो यहाँ पे Three Hermits यानी कि तीन संतों की बात हो रही है। तो इस कहानी की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है। बिशप शिप के द्वारा आर्काएंगल से सोलोवेस्क मॉन्स्ट्री मुसाफरी कर रहे थे और उसी शिप पे कुछ पिलग्रिम्स भी थे जो उसी जगह पे कुछ संतों को मिलने जा रहे थे। बिशप चर्च का एक मेंबर माना जाता है एंड इनको चर्च में सीनियर माना जाता है। एंड पिलग्रिम्स की बात करें तो पिलग्रिम्स का मीनिंग होता है श्रद्धालु। मुसाफरी जो है बहुत अच्छी है, यानी कि वेदर अच्छा है, मौसम अच्छा है। तो कुछ लोग खा रहे थे, कुछ लोग बैठे हुए थे, कुछ लोग ग्रुप में बात कर रहे थे। तो बिशप जो है वो भी ओपन एरिया में आ जाते हैं। ओपन एरिया यानी कि जो शिप का डेक होता है, जो खुला एरिया होता है वो। तो जब बिशप ओपन एरिया में आते हैं तब वो कुछ लोगों को बात करते हुए देखते हैं, एक दिशा की ओर इशारा करते हुए। पर जब बिशप आते हैं तब वो लोग सब चुप हो जाते हैं, अपनी अपनी कैप उतार देते हैं। बिशप कहते हैं कि I hope मैंने आप लोगों को डिस्टर्ब नहीं किया। यहाँ पे कोई कुछ बता रहा था उस दिशा की ओर इशारा करते हुए, तो वो मैं सुनने आया हूँ। वो लोग बताते हैं कि वो हर्मिट्स के बारे में बात कर रहे थे। बिशप पूछते हैं कि कौन हर्मिट्स? बिशप एक दूसरी जगह पे बॉक्स पे बैठते हुए बोलते हैं कि आप लोग क्या बात कर रहे थे उस दिशा में इशारा करते हुए हर्मिट्स के बारे में, आप लोग मुझे बताइए। उनमें से एक आइलैंड की ओर इशारा करता हुआ बोलता है कि वहाँ पे एक आइलैंड है जहाँ पे Three Hermits रहते हैं अपनी आत्मा की मुक्ति के लिए। कहाँ पे आइलैंड, मुझे तो कुछ नहीं दिख रहा, बिशप कहते हैं। वो बताता है कि वो छोटा सा बादल दिख रहा है, उसके नीचे जस्ट लेफ्ट साइड में एक आइलैंड है। बिशप कहते हैं कि मुझे कुछ नहीं दिख रहा, आप लोग बताएंगे कि वो लोग कौन है और वहाँ पे क्यों रहते हैं। फिशरमैन जवाब देता है कि वो लोग पवित्र है। जब एक बार मैं फिशिंग करते हुए रात में वहाँ पहुँच गया था और मुझे पता नहीं था कि मैं कहाँ गया हूँ। फिर सुबह मैं आइलैंड के पास भटक रहा था और भटकते हुए एक अर्थ हट को देखा। अर्थ हट का मीनिंग होता है बेसिकली मिट्टी से बना हुआ अंडरग्राउंड एक हट होता है, झुंपड़ा होता है। और वो भटकते हुए एक अर्थ हट के पास आ पहुंचता है। एंड वहाँ हट के पास एक ओल्ड मैन दिखता है एंड उसके बाद दो और ओल्ड मैन दिखते हैं। वो लोग मुझे खाना खिलाते हैं एंड मेरी जो सारी चीज़ें भीग गई थी उसको भी सुखा देते हैं एंड मेरी बोट बांधने में भी हेल्प करते हैं। फिर बिशप पूछते हैं कि वो लोग किस तरह के थे, मीन्स वो कैसे दिखते थे। फिशरमैन फिर उनके अपीयरेंस के बारे में बताता है। एक स्मॉल मैन था और उसकी पीठ बैंड थी, यानी कि झुकी हुई थी, और उसने कैशक पहना हुआ था। कैशक बेसिकली फुल लेंथ का एक आउटफिट होता है जो क्रिश्चियन क्लर्जी पहनते हैं। और वो बूढ़ा था, मेरे ख्याल से शायद उसकी एज सौ साल से ज़्यादा होगी, बट उसके फेस पे हमेशा स्माइल दिखती थी एंजल की तरह। और जो दूसरा था उसकी हाइट काफ़ी थी, पर वो भी बूढ़ा था। उसने एक फटा हुआ पिजन कोट पहना हुआ था और वो काफ़ी शक्तिशाली था, क्योंकि मैं अपनी बोट को ठीक करने में कुछ उसकी हेल्प करूँ उससे पहले उसने खुद ही अकेले ही मेरी बोट को ठीक कर दिया था। वो एकदम काइंड एंड हैप्पी था। जो तीसरा था उसकी जो बियर्ड थी वो एकदम बर्फ़ की तरह सफ़ेद थी और उसके घुटनों तक पहुंच रही थी और वो अपनी ओवर आईब्रोज में थोड़ा सा सीरियस एंड स्ट्रिक्ट दिख रहा था। फिर बिशप पूछते हैं कि उन लोगों ने तुमसे कुछ कहा क्या? फिशरमैन ने जवाब दिया कि वो लोग ज़्यादातर साइलेंट ही रहते हैं और आपस में भी बहुत कम बोलते हैं। उनमें से एक इशारे से देखता है तो बाकी के दो लोग समझ जाते हैं। उनमें से एक को पूछा कि वो लोग कब से वहाँ पे रहते हैं, तो उसने अजीब सा रिएक्शन दिया और कुछ बड़बड़ाया जैसे गुस्से में हो। और जो ओल्डेस्ट था उसने सिर्फ स्माइल की एंड जो थर्ड था वो तो साइलेंट ही था। उसमें से ओल्डेस्ट वन ने इतना ही बोला कि have mercy upon us, means हम पे दया करो। और फिशरमैन बात ही कर रहा था कि शिप आइलैंड के पास पहुंच जाती है और उसने बोला कि अब आप देख सकते हैं आइलैंड साफ-साफ दिख रहा है। बिशप ने कहा कि हाँ सच में दिख रहा है। इस आइलैंड को क्या कहते हैं, मीन्स इसका नाम क्या है? तो फिशरमैन कहता है कि वो तो पता नहीं, यहाँ पे ऐसे तो बहुत सारे आइलैंड है। बिशप कहता है कि मुझे वहाँ पे जाना है, मुझे उनको देखना है। बट जो कैप्टन है शिप का वो बोलता है कि वहाँ पे जाना आसान नहीं है और आप मतलब इतनी परेशानी क्यों उठाए उन लोगों को देखने के लिए, वो लोग तो मूर्ख पागल लोग हैं और वो इतने लायक नहीं कि आप इतनी परेशानी उठा के उनके पास जाओ। कैप्टन बिशप को समझाने की कोशिश करता है, बट बिशप कहता है कि मुझे उनको देखने की इच्छा है, तुम्हारा जितना भी नुकसान होगा उसकी भरपाई मैं कर दूंगा, बट मेरे लिए वहाँ जाने के लिए बोट का अरेंजमेंट तुम करो। फिर बोट का अरेंजमेंट किया जाता है एंड बिशप के लिए उस पर चेयर लगाई जाती है। बिशप चेयर पे बैठ जाता है एंड आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए उसमें से किसी एक को हर्मिट्स दिखते हैं कैप्टन टेलीस्कोप लेता है एंड उसमें से देखता है, फिर बिशप को देता है टेलीस्कोप। बिशप टेलीस्कोप लेता है और उसमें देखता है कि उसमें तीन लोग दिखाई दे रहे हैं और वो तीनों सी शोर पे एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए खड़े हैं। आखिर में जैसे तैसे उनके पास पहुंच जाते हैं। ओल्ड मैन उनके आगे झुक के प्रणाम करता है। बिशप उनको ब्लेसिंग्स देता है एंड उस पे तीनों और ज़्यादा झुक के प्रणाम करते हैं। बिशप फिर उनसे बात करना शुरू करता है। बिशप कहता है कि मैंने सुना है कि आप लोग यहाँ पे अपनी अपनी आत्मा की मुक्ति के लिए रहते हो एंड लॉर्ड क्राइस्ट से प्रार्थना करते हो। मैं गॉड का छोटा सा सेवक हूँ और उनकी दया से यहाँ आया हूँ उनके भक्तों को सिखाने के लिए, यानी कि आपको। फिर तीनों जो हर्मिट्स है एक दूसरे की ओर देखते हैं और स्माइल करते हैं। बिशप कहता है कि बताओ आप लोग अपनी अपनी आत्मा की साल्वेशन के लिए क्या करते हो इस आइलैंड पे। वो कहते हैं कि हमें नहीं पता कि गॉड की सेवा कैसे करते हैं, हम सिर्फ एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं एंड सेवा करते हैं। बिशप पूछता है कि पर तुम लोग गॉड की प्रार्थना प्रेयर कैसे करते हो? उनमें से एक जवाब देता है कि हम इस तरह से प्रेयर करते हैं, three are you three are we, have mercy upon us. Means तीन तुम और तीन हम, हम पे दया करो। तो वो जब ऐसे बोलता है तो बाकी के जो दो हर्मिट्स है वो भी उनके पीछे बोलना स्टार्ट कर देते हैं और इन लोगों को ऐसे देख के बिशप मुस्कुराता है। बिशप कहता है कि आप लोगों ने कुछ तो सुन रखा है गॉड के बारे में, बट आप लोग सही से प्रेयर नहीं करते। बिशप ने कहा कि मैं देख सकता हूँ आप लोग गॉड को खुश करना चाहते हो, बट आप लोगों को प्रार्थना करने का सही तरीका नहीं पता। मैं सिखाऊंगा, आप लोग मुझे सुने। मैं कोई अपने पर्सनल तरीके से नहीं सिखाऊंगा, बट जिस तरह से पवित्र ग्रंथों में गॉड ने जिस आदेश से सबको प्रेयर करने को बोला है उसी तरीके से मैं आप लोगों को सिखाऊंगा। बिशप उनको बताना शुरू करता है कि कैसे गॉड ने अपने आप को मनुष्य के समक्ष प्रकट किया था, उनकी महानता के बारे में बताता है। बिशप कहता है कि मुझे सुनो और रिपीट करो, जो जो मैं बोलता हूँ वो आप लोग बोलिए। फिर बिशप बोलता है कि अवर फादर। उसके बाद तीनों ओल्ड मैन एक साथ बोलते हैं कि अवर फादर। देन उसके बाद बिशप बोलता है कि विच आर्ट इन हेवन. उनमें से एक बोलता है, जो दूसरा है उसको उसकी लॉन्ग बियर्ड की वजह से बोलने में प्रॉब्लम होती है एंड जो ज़्यादा ओल्ड है उसके टीथ नहीं है, सो उसको भी बोलने में प्रॉब्लम होती है। बिशप लगातार मेहनत करता है तीनों हर्मिट्स के पीछे, उनको करेक्ट करता है और वापस से शुरू करता है एंड लगातार उन तीनों को सिखाता रहता है जब तक कि वो तीनों पूरी प्रार्थना सीख न ले।
उन तीनों में से एक पूरी प्रार्थना सीख लेता है। तो बिशप कहता है कि तुम ये प्रार्थना जो प्रेयर है वो रिपीट करते रहो जब तक कि तुम्हारे दोनों साथी सीख न ले। तीनों हर्मिट्स को सिखाते सिखाते अंधेरा होने को आया था, तो बिशप वहाँ से खड़े होते हैं निकलने के लिए। तो तीनों हर्मिट्स बिशप को झुक के प्रणाम करते हैं। बिशप फिर उनको उठाते हैं और चूमते हैं और कहते हैं कि जैसे मैंने आप लोगों को सिखाया है उसी तरह से आप लोग गॉड की प्रेयर करना। फिर बिशप बोट में बैठ के शिप के लिए निकल पड़ते हैं और जब वो बोट में बैठ के जा रहे होते हैं तब वो सुन सकते हैं कि वो जो तीनों हर्मिट्स थे वो प्रार्थना को रिपीट कर रहे थे। जब बिशप शिप तक पहुँच जाते हैं तब बोट सब हटा दिया जाता है। शिप में आके बिशप अपनी सीट लेके बैठ जाते हैं। वो आइलैंड की ओर देख रहे थे, Three hermits दिख रहे थे, पर थोड़ी देर के बाद वो दिखने बंद हो जाते हैं एंड धीरे धीरे आइलैंड भी दिखना बंद हो जाता है। जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं सिर्फ समुद्र ही दिखाई दे रहा है एंड उसमें मूनलाइट। सब पिलग्रिम्स भी सो जाते हैं बट बिशप जो है सोना नहीं चाहता। वो अकेला बैठा है आइलैंड की ओर देखते हुए, जो कि अब नहीं दिख रहा है। वो बैठे हुए अकेला सोच रहा है हर्मिट्स के बारे में। फिर अचानक बिशप को कुछ दिखाई देता है, सफ़ेद और चमकता हुआ। बिशप सोच में पड़ जाता है कि ये क्या है। फिर बिशप सोचता है कि ये कोई बोट होनी चाहिए जो हमारे पीछे चल रही है, बट ये तो हमें बहुत तेज़ी से ओवरटेक कर रही है। एक मिनट पहले तो अभी दूर थी और अभी इतनी पास आ गई है। ये कोई बोट नहीं हो सकती, मुझे कोई नाविक नहीं दिख रहा। ये जो भी हो हमारा पीछा कर रहा है एंड हमें पकड़ने ही वाला है। बिशप समझ नहीं पाता है कि ये क्या है, ये कोई बोट नहीं है, कोई पक्षी नहीं है, कोई फिश नहीं है। फिर बिशप उठता है और हेम्समैन को बोलता है कि दोस्त देखो वहाँ पे वो क्या है। बिशप वापस से रिपीट करता है। बिशप रिपीट करता है कि ये क्या है। बिशप देख पा रहा था कि तीन हर्मिट्स पानी पे दौड़ रहे थे। स्मूथ सरफेस वाइट रिफ्लेक्शन के साथ उनकी बियर्ड्स थी हर्मिट्स की, वो शाइन कर रही थी। शिप की ओर आ रहे थे उतने फास्ट कि जैसे शिप तो चल ही नहीं रही थी। हेम्समैन जो है डर जाता है और बोलता है कि ये भगवान, ये हर्मिट्स तो पानी पे दौड़ रहे हैं जैसे सूखी जमीन हो। हेम्समैन को सुन के जो बाकी के पिलग्रिम्स थे वो भी डर के इकट्ठे हो जाते हैं। तीनों हर्मिट्स बिना अपने पैरों को हिलाए पानी पे सरक रहे थे। शिप रुक पाए उससे पहले वो शिप के पास आ पहुंचते हैं और तीनों अपने सर उठाते हुए एक साथ एक आवाज़ में बोलना शुरू करते हैं। बोलते हैं, हम आपका सिखाया हुआ भूल गए हैं। जब तक हम रिपीट कर रहे थे हमें याद था, पर थोड़ी देर के लिए रुक गए और एक वर्ड हमसे छूट गया और जो आपकी सिखाई प्रेयर थी वो बिखर गई टुकड़ों में। हम कुछ भी याद नहीं कर पा रहे, हमें फिर से सिखाए। बिशप सब ध्यान से देख रहा था। फिर आगे आके थोड़ा सा झुकता है और बोलता है कि आपकी अपनी जो प्रार्थना थी वो भगवान के पास पहुंचेगी। ये मेरे बस की बात नहीं है कि मैं आप लोगों को कुछ सिखाऊं, उल्टा मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोग हम जैसे पापियों के लिए प्रार्थना कीजिएगा। बिशप तीनों हर्मिट्स को झुक के प्रणाम करता है और समुद्र के पार वापस आ जाता है। सो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह की है Three Hermits की स्टोरी। आई होप आप लोगों को समझ में आ गई होगी, अच्छी लगी होगी story. So thank you, thank you for being here.